Pakistan tour of England दो हज़ार इक्कीस तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला। यह मुकाबला खेला जाएगा ट्यूसडे बीस जुलाई इंडिया टाइम अनुसार ग्यारह पी एम से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हैं और यह मुकाबला खेला जाएगा Emirates Old Trafford Manchester में। एवरीबॉडी, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैनचेस्टर ओल्ड ट्रैफोर्ड मैनचेस्टर की pitch report क्या होने वाली है, बिहेवियर क्या होने वाला, कंडीशन क्या होने वाली है, मैनचेस्टर का जो मैदान है, मैनचेस्टर की जो विकेट है वो इंग्लैंड को ज़्यादा हेल्प करेगी या ज़्यादा हेल्प पाकिस्तान को करेगी, कितना स्कोर बनेगा, क्या वो स्कोर चेंज होगा या डिफेंड होगा, ए टू जेड सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। उसके बाद करेंगे दोनों टीमों का प्रीव्यू, देखेंगे कौन सी टीम है ज़्यादा मजबूत और कौन सी टीम इस मैदान पे ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकती है और जीत सकती है आज का ये मुकाबला। उसके बाद ये देखेंगे आज के मुकाबले में दोनों टीमों में ऐसे कौन से प्लेयर हैं जो सबसे ज़्यादा रन बना सकते हैं, सबसे ज़्यादा विकेट निकाल सकते हैं। अगर आप FantasyCricket खेलते हैं तो ड्रीम इलेवन की बिल्कुल ज़बरदस्त टीम आपको मिलने वाली है। चलो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, लेकिन उससे पहले अभी तक भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सोच क्या रहे यार, जल्दी जल्दी कर लीजिए अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब और साथ में मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मेरे टेलीग्राम पर आपको सभी मैचों की मैच एंड टॉस प्रेडिक्शन मिल जाती है। इसके अलावा टॉस होने के बाद सभी मैचों की ड्रीम इलेवन की बिल्कुल परफेक्ट टीम भी मिल जाती है। तो मेरा टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें, टेलीग्राम की लिंक मिल जाएगी आपको कमेंट बॉक्स में, या फिर आप सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं AFSha production house. सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे वेदर रिपोर्ट के टेम्परेचर की बात करते हैं। बीस जुलाई को यहाँ का जो टेम्परेचर है वो पंद्रह से अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस का रहने वाला। रेन की बात करें तो टेन परसेंट दस परसेंट चांस है ट्यूसडे बीस जुलाई को यहाँ पर बारिश हो सकती है। Emirates Old Trafford Manchester में अभी तक टी ट्वेंटी के सात मुकाबले खेले गए, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम ने दो मुकाबला जीता है, बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने पांच मुकाबला जीता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का एक सौ पैंसठ रन है। हाईएस्ट स्कोर है इस मैदान पे फर्स्ट इनिंग का एक सौ पचानवे रन जो कि टीम पाकिस्तान के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर है इस मैदान पे फर्स्ट इनिंग का एक सौ तेईस नौ विकेट जो कि टीम न्यूजीलैंड के नाम पर है। अगर हम यहाँ की पिच की बात करते हैं, यहाँ का जो विकेट है वो ग्रोस है। जब यहाँ पर मैच स्टार्ट होता है तो पहले बैटिंग करना चार पांच ओवर काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि जो तेज़ गेंदबाज होते हैं उनकी गेंद हवा में हरकत करता है, स्विंग करता है, इसलिए जो भी टीम यहाँ पर टॉस जीतेगा पहले गेंदबाजी करता नजर आएगा। कंडीशन की बात करते हैं, बैटिंग कंडीशन है, हेल्प की बात करते हैं तो तेज़ गेंदबाजों यानी कि फास्ट बॉलर को इस मैदान पर मदद मिलती है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करते हैं, इस मैदान पर एक सौ पचास के नीचे फर्स्ट इनिंग में दो बार स्कोर बन चुका है, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में फर्स्ट इनिंग में दो बार स्कोर बन चुका है, एक सौ नब्बे या इससे ज्यादा फर्स्ट इनिंग में तीन बार स्कोर बन चुका है। स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद यहाँ पे ये लग रहा है जो भी मुकाबले होते हैं इस मैदान पर टी ट्वेंटी के, वो सभी मुकाबले हाई स्कोरिंग मुकाबले होते हैं। और जब जब हाई स्कोरिंग मुकाबला होता है कभी मैच इधर जाता है कभी मैच उधर जाता है, होता बड़ा रोमांचक मैच। अगर हम यहाँ की बाउंड्री लेंथ की बात करें तो पैंसठ से पचासी मीटर की बाउंड्री, मतलब एक साइड छोटी है एक साइड बड़ी बाउंड्री है। अगर हम यहाँ पर देखें बाउंड्री लेंथ की बात करें टी ट्वेंटी के हिसाब से परफेक्ट बाउंड्री लेंथ है यहाँ की। अगर हम इस मैदान पर टारगेट चेज की बात करें एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर से नीचे स्कोर बनेगा दस मैच में, इसमें आठ मैच में टारगेट चेज हो जाएगा। टारगेट डिफेंड की बात करें एक सौ इक्यासी प्लस स्कोर बनेगा दस मैच में से आठ मैच में टारगेट डिफेंड किया जा सकता है। अगर हम इस मैदान पे हाईएस्ट टोटल चेज की बात करें तो एक सौ पचानवे, एक सौ पंचानवे रन। अभी मैंने आपको रिकॉर्ड में बताया इस मैदान को जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का एक सौ पंचानवे रन है जिसे पाकिस्तान ने बनाया था। और दोस्तों वो मुकाबला इंग्लैंड ने चेज भी कर लिया था। ये बात है दो हज़ार बीस की, जब पाकिस्तान आया था इंग्लैंड के दौरे पर। तो यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर जो चेज है वो एक सौ पंचानवे रन है। लोएस्ट टोटल डिफेंड की बात करें एक सौ नब्बे रन, जिसे पाकिस्तान ने इंग्लैंड के सामने दो हज़ार बीस में किया था। मतलब इस मैदान पर ज़्यादातर स्कोर सेफ नहीं होते, ज़्यादातर मुकाबले इस मैदान पर चेज ही होते हैं। अगर हम इस मैदान पर दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो इंग्लैंड की टीम ने इस मैदान पर सात मुकाबले खेले हैं, जिसमें से चार मुकाबला जीता है, तीन मुकाबला हारा है। अगर हम यहाँ पे देखें तो लगभग पचपन परसेंट मुकाबले इंग्लैंड इस मैदान पर जीता है। अगर बात करें पाकिस्तान के तो तीन मुकाबला खेला है, दो मुकाबला जीता है, एक मुकाबला हारा है। छियासठ मतलब छियासठ परसेंट के आसपास पाकिस्तान इस मैदान पर मुकाबला जीतता है। इंग्लैंड वर्सेस पाकिस्तान की बात करें तीन मुकाबले खेले गए, जिसमें से दो मुकाबला पाकिस्तान ने जीता है, एक मुकाबला इंग्लैंड ने जीता। अगर हम इस मैदान पर बात करें जो इंग्लैंड की परफॉर्मेंस होती है वो पाकिस्तान के सामने स्ट्रगल करती नजर आती है। मतलब पाकिस्तान इस मैदान पर इंग्लैंड के सामने बेहतर परफॉर्मेंस करता है। अब हम करते हैं यहाँ पे दोनों टीमों का प्रीव्यू। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर टीम इंग्लैंड की। अगर हम यहाँ पे इंग्लैंड की बात करें तो जो टीम इंग्लैंड की बल्लेबाजी वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की, काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। उनके पास ऐसे बल्लेबाज हैं जो वन मैन आर्मी की तरह खेलते हैं और अकेले दम पे इंग्लैंड टीम को मैचेज जिता देते हैं। तो ओवरऑल जो इंग्लैंड की बल्लेबाजी वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की। लेकिन इनकी गेंदबाजी की बात करें तो पहले मुकाबले में स्ट्रगल करती नजर आई थी इनकी गेंदबाजी, लेकिन दूसरे मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त गेंदबाजी करी है इंग्लैंड के गेंदबाजों में। अगर हम यहाँ पे ओवरऑल बात करें जो इंग्लैंड की टीम है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत नजर आ रही है। अगर हम इस मुकाबले में चेंजेस की बात करें तो एक चेंज हो सकता है इंग्लैंड के खेमे में, डेविड मलान की जगह पे ओएन मॉर्गन आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे टीम पाकिस्तान की। पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में चाहे हम इनकी बल्लेबाजी की बात करें या गेंदबाजी की बात करें, दोनों ही डिपार्टमेंट में काफ़ी ज़्यादा जबरदस्त परफॉर्मेंस करी थी। ऐसा लग रहा था Pakistan team is back, performance अब बढ़िया देगी, मुकाबले जीतेगी। लेकिन दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में पहले खराब गेंदबाजी करते हैं, अच्छी शुरुआत मिलने के बाद भी अच्छी गेंदबाजी नहीं कर पाते। उसके बाद बल्लेबाजी की बात करें, अच्छी शुरुआत करने के बाद भी अच्छी बल्लेबाजी नहीं कर पाते। तो यहाँ पर फिर से वही पाकिस्तान दिखता है जिसपे हम भरोसा नहीं कर सकते। कब इनकी परफॉर्मेंस बिल्कुल हीरो से जीरो वाली हो जाए वो आप सबने दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में देखी। अगर हम इस मुकाबले में चेंजेस की बात करें तो पाकिस्तान के खेमे में एक चेंज हो सकता है, हारिस रऊफ की जगह पे हसन अली अगर पूरी तरह से फिट हो गए होंगे तो हसन अली आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। अगर हम इन दोनों टीमों की बात करें overall head to head T twenty की, तो बीस टी ट्वेंटी मुकाबले खेलेंगे, जिसमें से इंग्लैंड ने तेरह मुकाबला जीता है, पाकिस्तान ने छह मुकाबला जीता है, एक मुकाबला नो रिजल्ट है। अगर हम यहाँ पे देखें जो इंग्लैंड की परफॉर्मेंस है वो पाकिस्तान के सामने काफ़ी ज़्यादा बेहतर नज़र आ रही है। अगर हम इस मुकाबले में विन चांसेस की बात करें तो पाकिस्तान के जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं, इंग्लैंड के जीतने के चांसेस कम है। ऐसा क्यों? क्योंकि पाकिस्तान इस मैदान पे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करता है। अगर आपने रिकॉर्ड देखा होगा तो मैनचेस्टर के मैदान पे इंग्लैंड के सामने जो पाकिस्तान की परफॉर्मेंस है वो ज़्यादा बेहतर नज़र आ रही थी, इसलिए इस मैदान पर पाकिस्तान के जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं, इंग्लैंड के जीतने के चांसेस कम है। अब हम देखते हैं दोनों टीमों के ऐसे कौन से की प्लेयर हैं जो हमेशा अपनी टीम के लिए बढ़िया परफॉर्मेंस करते हैं। इंग्लैंड की बात करें तो जॉस बटलर सात मैच में दो सौ निन्यानवे रन बना चुके हैं। इनके अलावा जैसन रॉय नौ मैच में दो सौ उनतालीस रन। पाकिस्तान की बात करें तो मोहम्मद रिजवान दस मैच में चार सौ पिचहत्तर रन और बाबर आजम दस मैच में चार सौ छप्पन रन। गेंदबाजों की बात करें तो इंग्लैंड की तरफ से आदिल रशीद नौ मैच में दस विकेट और क्रिस जॉर्डन नौ मैच में सात विकेट। पाकिस्तान के गेंदबाजों की बात करें तो हसन अली छह मैच में तेरह विकेट और मोहम्मद हसनैन छह मैच में दस विकेट। तो दोनों टीमों के की प्लेयर हैं जो हमेशा अपनी टीम के लिए बढ़िया परफॉर्मेंस करते हैं, तो आप इन्हें अपनी फैंटेसी क्रिकेट के लिए देख सकते हैं। अब हम देखते हैं कि इस मैदान पे दोनों टीमों में ऐसे कौन से प्लेयर हैं जिनकी मैनचेस्टर के मैदान पे काफी बढ़िया परफॉर्मेंस होती है। इंग्लैंड की बात करें तो ओएन मॉर्गन इस मैदान पर अभी तक आठ मैच में एक सौ चौंसठ रन बना चुके हैं। इनके अलावा टॉम बैटन तीन मैच में एक सौ सैंतीस रन। पाकिस्तान की बात करें तो मोहम्मद हफीज तीन मैच में एक सौ पचपन रन बना चुके हैं इस मैदान पर। इनके अलावा बाबर आजम तीन मैच में बानबे रन। वहीं अगर हम बात करें गेंदबाजों की तो आदिल रशीद इस मैदान पर पांच मैच में पांच विकेट। पाकिस्तान की बात करें तो शादाब खान तीन मैच में पांच विकेट और इमाद वसीम चार मैच में पांच विकेट। तो दोनों टीमों के वो प्लेयर हैं जो मैनचेस्टर के मैदान पर काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करते हैं, तो आप अपनी फैंटेसी क्रिकेट के लिए इन्हें भी ध्यान में रख सकते हैं। अब हम यहाँ पे एक चीज और देखते हैं, हेड टू हेड। जब ये दोनों टीमें आमने सामने होती हैं तो दोनों टीमों में ऐसे कौन से प्लेयर होते हैं जिनकी परफॉर्मेंस काफी ज्यादा जबरदस्त हो जाती है। इंग्लैंड की बात करें तो ओएन मॉर्गन पाकिस्तान के सामने तीन सौ नब्बे रन बना चुके हैं। इनके अलावा टॉम बैटन एक सौ सैंतीस और जॉनी बेयरस्टो एक सौ इकतीस रन। पाकिस्तान की बात करें तो मोहम्मद हफीज दो सौ नवासी और बाबर आजम एक सौ सत्तावन रन। वहीं गेंदबाजों की बात करें तो आदिल रशीद छह विकेट चटका चुके हैं पाकिस्तान के सामने। पाकिस्तान की बात करें तो इमाद वसीम छह और शादाब खान पांच विकेट चटका चुके हैं इंग्लैंड के सामने। तो दोनों टीमों के वो प्लेयर हैं जो एक दूसरे टीम के सामने काफी ज्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करते हैं, तो आप इस चीज को भी ध्यान में रख सकते हैं अपनी फैंटेसी क्रिकेट बनाते टाइम पे। चलो मैं अब आपके लिए बना के देता हूँ ड्रीम इलेवन की बिल्कुल ही जबरदस्त टीम।
विकेट कीपर की ऑप्शन की बात करें तो जॉस बटलर और मोहम्मद रिजवान अपने लिए बिल्कुल ही परफेक्ट होने वाले। इसके बाद हमें यहाँ पर बैट्समैन लेने होते हैं। बैट्समैन की बात करें तो बाबर आजम, जैसन रॉय और फ़खर जमान, ये तीनों बैट्समैन अपने लिए बिल्कुल ही परफेक्ट होने वाले हैं। उसके बाद हमें यहाँ से ऑलराउंडर लेने होते हैं। ऑलराउंडर की बात करें शादाब खान, मोइन अली और लियाम लिविंगस्टन, ये तीनों अपने लिए बिल्कुल ही परफेक्ट होने वाले हैं। आ, उसके बाद हमें यहाँ से गेंदबाज लेने होते हैं। गेंदबाजों की बात करें आदिल रशीद, हसन अली और शाहीन शाह अफरीदी, ये तीनों अपने लिए बिल्कुल ही परफेक्ट होंगे। अगर हसन अली प्लेइंग इलेवेंस में नहीं होते तो इनकी जगह पे आप क्रिस जॉर्डन या फिर मोहम्मद हसनैन को भी देख सकते हैं। कैप्टन की बात करें तो बाबर आजम अपने लिए बिल्कुल ही परफेक्ट रहेंगे कैप्टन के लिए। वाइस कैप्टन की बात करें तो जॉस बटलर वाइस कैप्टन के लिए बिल्कुल ही परफेक्ट होंगे।
एवरीबॉडी आप मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि टॉस होने के बाद मेरे टेलीग्राम पर आपको सभी मैचों की ड्रीम इलेवन की बिल्कुल परफेक्ट टीम मिल जाती है, कौन से प्लेयर को चेंज करना है, कौन से प्लेयर को चेंज नहीं करना, सारी चीज़ें मेरे टेलीग्राम पर मिल जाती है। तो मेरा टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें। टेलीग्राम की लिंक मिल जाएगी आपको कमेंट बॉक्स में, या फिर आप सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं AFSHA production house. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कर दीजिए लाइक, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच एंड टॉस प्रेडिक्शन के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.